तो my dear student, ये है BA 5th semester Hindi का पूरा का पूरा सेकेंड पेपर का model paper, क्वेश्चन पेपर। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में BA 4th semester को पास करके BA 5th semester में आए हैं और BA 5th semester में आने वाले दिनों में उनकी परीक्षा होंगी, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही कंपलसरी और बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको परीक्षा जब देने जाएंगे BA 5th semester Hindi का, तो आपको ऐसे ही model paper देखने को मिलेगा और कौन से क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन हैं ऐसे जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं, ठीक है, और कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन जो इस बार आने की संभावना है, वो सब आपको हम आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो बिना देरी के वीडियो को हम शुरू करेंगे। वर्ष देख लीजिए, तृतीय है यानी कि, अ, थर्ड ईयर है, सेमेस्टर आपका पंचम है और ये model paper इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का है, 24 के सेशन का, ठीक है। सब्जेक्ट हिंदी है, प्रश्न पत्र का नाम हिंदी का राष्ट्रीय काव्य है और ये सेकेंड पेपर है। देखिए फिफ्थ सेमेस्टर में हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे, ठीक है, तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे। तो ये हिंदी के फर्स्ट पेपर मैंने बता रखा है पहले वीडियो, ये सेकेंड पेपर है, ठीक है। और समय आपको दो घंटे का मिलता ही है, आपको यहाँ पर पूर्णांक भी दिया जाएगा पचहत्तर नंबर का। और प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश होती हैं कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये जानकारी दी जाती है, इसको आपको ज़रूर पढ़ लेना है, ठीक है। ओके, कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहाँ पर अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुछ ऐसी यूनिवर्सिटी है जहाँ पर सिर्फ लघु उत्तरीय क्वेश्चन आते हैं और दीर्घ उत्तरीय आते हैं, ठीक है। तो ये आपको अपनी यूनिवर्सिटी के हिसाब से मैनेज करके चलना है। ज़रूरी नहीं कि आपकी यूनिवर्सिटी में लघु उत्तरीय ही दीर्घ उत्तरीय ही आएँ, हो सकता है कि आपकी यूनिवर्सिटी में अति लघु उत्तरीय भी आए, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय आए। कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी है जहाँ पर लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय ही आते हैं, लघु उत्तरीय नहीं आते। हालांकि आपको क्वेश्चन पे फोकस करना है और यहाँ दिशा निर्देश दी गई हैं, पढ़ लीजिएगा। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि गुरु गोबिंद सिंह का जीवन दर्शन बताइए। तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो प्रमुख, अ, हिंदी के जाने माने कवि और लेखक, अ, गुरु गोबिंद सिंह जी हैं, इनका जीवन परिचय लिखना है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है, तो उम्मीद है इस बार भी फंस जाएगा। अगला है कि डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के, अ, कृतित्व पर प्रकाश डालिए, यानी कि डॉक्टर रमेश पोखरियाल जो निशंक हैं, ये, अ, इस वर्ष जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं, इससे पहले के जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री थे वो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक थे, ठीक है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री पूर्व केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी, ठीक है। तो इन्होंने कुछ रचनाएं रची हैं, कृतियाँ, ठीक है, उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। एक question doctor, doctor, doctor Ramesh Pokhriyal Nishank से जुड़ा हमेशा आता है, मतलब पिछले वर्षों से ही आ रहा है और इस बार भी आएगा, पूरी उम्मीद है। अगला प्रश्न है कि मेरे देश की धरती सोना उगले गीत का केंद्रीय भाव अपने शब्दों में लिखिए। मतलब कि आपने गीत तो सुना होगा, बहुत सारे राष्ट्रीय गीत है, उसमें से ये भी एक गीत है कि मेरे देश की धरती सोना उगले, ठीक है।
हीरा मोती, ठीक है। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट वर्ड है और इम्पॉर्टेंट लाइन है जिसके बारे में आपको लिखना है कि देश की धरती हमारी ऐसी है जिसमें कुछ भी आप बोएंगे तो बहुत अच्छे से उगेगा, ठीक है। तो इस प्रकार की हमारी धरती है। इसी तरह आपको बना के डिटेल में लिखना पड़ेगा। बाकी इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम आपको वो सारे क्वेश्चन बता रहे हैं जो पिछले वर्षों में लगातार पूछे जा रहे हैं, इस बार भी आने की संभावना है, ठीक है, ओके। और कौन-कौन से ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं वो मैं आपको टिक करा दूंगा, उनका उत्तर तैयार कर लीजिएगा तो आपको हेल्प मिल जाएगी। बाकी हमारी आने वाले दिनों में जब वीडियो आएंगी तो उसमें क्वेश्चन भी होगा, उसका उत्तर भी होगा, विथ नोट्स मिलेंगी। लेकिन आज अभी मैं आपको model पेपर की जानकारी दे रहा हूँ कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन-कौन से हैं जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं। तो इसमें से पहला भी महत्वपूर्ण है, दूसरा, ठीक है, और ये वाला बहुत कम उम्मीद है आने की। अगला कि भूषण, भूषण की कविता का मूल प्रतिपाद्य बताइए। तो भूषण से जुड़ा भी एक क्वेश्चन जरूर आएगा, अब कौन सा आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन एक पूछा जाएगा ज़रूर। अगला क्वेश्चन कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा आदिकाल को वीर गाथा काल नाम क्यों दिया गया? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक बहुत ही महत्वपूर्ण कवि हैं, प्रमुख कवि हैं, और इनके द्वारा बताए गए जितने भी इनसे संबंधित क्वेश्चन है वो महत्वपूर्ण है। और इन्होंने आदिकाल को वीर गाथा काल कहा। इसी तरह आदिकाल जो है इसके बहुत सारे अलग-अलग नाम हैं, अलग-अलग कवियों के द्वारा लिखा गया। कोई वीर गाथा काल बोलता है, कोई आदिकाल बोलता है, कोई वीर काल बोलता है, ठीक है। तो ये आपको डॉक्टर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा जो इन्होंने कहा गया है उसी का आप लोगों को उत्तर देना कि क्यों कहा है इन्होंने, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि राणा की तलवार कविता की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। आपके BA 5th semester के सेकेंड पेपर में राणा की तलवार एक कविता है आपके सिलेबस में, 5th semester के सेकेंड पेपर में हिंदी में, उसी के बारे में बताना है कि राणा की तलवार जो कविता है इसमें किस भाषा शैली का यूज हुआ है और उसके बारे में लिखना है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न तो इतना नहीं है, लेकिन आपके पास टाइम समय है तो तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है इसको। अगला प्रश्न जो कि हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, नोट कर लीजिए। लक्षण ग्रंथ से क्या आशय है, प्रमुख लक्षण ग्रंथकारों के नाम बताइए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है, उम्मीद है कि इस बार भी फंसेगा, नोट कर लीजिए तुरंत के तुरंत, ये महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन भी आप लोगों के समस्त रामबाण ही साबित होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालिए, यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो कि हिंदी के प्रमुख और लेखक, प्रमुख कवि और लेखक हैं, इनका जो पर्सनालिटी थी ये किस प्रकार के मानवतावाद थे, सामाजिकवाद थे, किस तरीके के इनका व्यक्तित्व था, ठीक है, उसके बारे में लिखना है। एक महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के लिए ये भी है, नब्बे परसेंट उम्मीद है एक प्रश्न फंसेगा, ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि हिमालय कविता के रचनाकार का नाम बताते हुए कविता के प्रमुख प्रतिपाद्य पर प्रकाश डालिए। तो हिमालय कविता आपके सिलेबस में है BA 5th Semester के हिंदी के सेकेंड पेपर में, तो उससे संबंधित क्वेश्चन है। तो ये हमेशा तो नहीं आता, लेकिन हिमालय से जुड़ा एक आधा क्वेश्चन आएगा। हिमालय जो कविता है इससे संबंधित एक आधा क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। सेम टू सेम क्वेश्चन आने की गारंटी नहीं, लेकिन हिमालय से जुड़ा एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको लघुत्तरीय या फिर अतिलघुत्तरीय में देखने को मिलेंगे। उसके बाद आ जाएंगे हम दीर्घ उत्तरीय में, ठीक है। तो दीर्घ उत्तरीय खंड बा में आएगा और यहाँ पर पूरी दिशा निर्देश भी दी गई हैं कि कितने क्वेश्चन है, मतलब कितने क्वेश्चन करना है दीर्घ उत्तरीय में और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है, ठीक है। तो आपको जिस हिसाब से बोल रहा उस हिसाब से आपको उत्तर लिखना है। आप जिस भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, हर यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं होंगी और परीक्षाएं जब होंगी तो आपको पेपर ऐसे ही हिंदी का मिलेगा। और जब भी जिस भी अति लघु उत्तरीय का प्रश्न का उत्तर देंगे या फिर लघु उत्तरीय का देंगे, दीर्घ उत्तरीय का देंगे, तो सभी के सामने ऐसे ही लिखा होगा कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, कितने नंबर मिलेंगे। तो आपको उसको देखते हुए ही प्रति प्रश्न का उत्तर देना है, इस बात को जरूर ध्यान रखना है। तो दीर्घ उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि छायावाद या फिर छायावाद युगीन राष्ट्र काव्य की विशेषताएं बताइए। तो छा छायावाद युगीन की राष्ट्र यानी कि जो रचनाएं थी राष्ट्र स्तर की, उन रचनाओं की क्या विशेषताएं थी, वो भी जो छायावाद युग की थी। एक बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पक्का फंसेगा, नोट कर लीजिए। अगला कि राष्ट्रीयता की भावना विकसित करने में हिंदी फिल्मों की क्या भूमिका है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो हमेशा तो नहीं आता, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फंस सकता है, ठीक है। तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि <clears throat> कलम आज उनकी जय बोल कविता का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए। मतलब कि कलम आज उनकी जय बोल का मतलब क्या है, इसको एक्सप्लेन करना है, इसका अर्थ बताना है, ठीक है। तो ये भी हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आदिकाल के नामकरण संबंधी विद्वानों के प्रमुख मतों की समीक्षा कीजिए। मतलब कि आदिकाल को अन्य कौन-कौन नाम से जाना जाता है और साथ-साथ में उन आदि मतलब कि आदिकाल को अन्य कौन-कौन के अन्य कौन-कौन नाम से जाना जाता है और वो अन्य नाम रखने वाले प्रमुख कवि और प्रमुख लेखक कौन हैं, उनका भी नाम लिखना है और उनकी एक रचनाओं के बारे में भी लिखना होगा। क्योंकि भैया दीर्घ उत्तरीय का प्रश्न है, जितना लिखेंगे उतना ही कम रहेगा, ठीक है, क्योंकि जितना लिखेंगे अच्छे आपको नंबर मिलेंगे। तो ये एक हाई लेवल का और रामबाण क्वेश्चन नोट कर लीजिए। अब खंडसा में भी आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे, यहाँ पर देख लीजिएगा। और यहाँ पर भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है और कितने नंबर मिलेंगे, ये आपको पढ़ लेना, फिर उत्तर देना है। तो दीर्घ उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि रीतकालीन कविता की सामाजिक, सांस्कृतिक व राजनीतिक पृष्ठभूमि की व्याख्या कीजिए। मतलब कि जैसे छायावाद युग है, आदिकाल है, रीतकाल है, ठीक है, फिर तरह जितने भी काल हैं, ठीक है, उनमें से एक रीतकाल भी है और रीतकाल की कुछ प्रमुख कविताएं रही हैं और उन कविताओं में सामाजिक के बारे में क्या बताया गया है, सामाजिक रोल क्या था, सांस्कृतिक यानी कल्चर राजनीतिक, पॉलिटिक्स, ये सब चीज़ों के बारे में किस प्रकार बताया गया है रीतकाल की कविताओं में, समाज को लेकर, संस्कृत को लेकर, राजनीति को लेकर, इनकी क्या भूमिका है रीतकाल की जो कविताएँ हैं उसमें, यही आपको लिखना है। रामबाण क्वेश्चन है, उम्मीद है पूरा फंसेगा, ठीक है। अब अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जयशंकर प्रसाद के व्यक्तित्व पर आ, या फिर या फिर एवं उनके कृतित्व पर प्रकाश डालिए, यानी कि जयशंकर प्रसाद जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय प्लस उनकी जो रचनाएं हैं उनके बारे में आपको लिखना है। क्वेश्चन का मतलब यही है, ठीक है, सिंपल शब्दों में। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पक्का फंसेगा, जयशंकर प्रसाद जी से जुड़ा क्वेश्चन। अब अगला प्रश्न है कि अटल बिहारी वाजपेयी का जीवन परिचय देते हुए उनकी कविता कदम मिलाकर चलना होगा का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए। तो अटल बिहारी वाजपेयी का सबसे पहले जीवन परिचय लिखना है और इनके द्वारा लिखा गई जो कविताएं हैं जिसका नाम है कदम मिलाकर चलना, उसका अर्थ बताना है, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है। और अगला प्रश्न है कि आधुनिक कालीन हिंदी की राष्ट्रीय काव्य धारा का परिचय देते हुए भारतेंदु युगीन राष्ट्रीय कवियों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो ये भी आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भी कई बार आ चुका है, तो इस बार भी पूरी उम्मीद है फंसेगा, ठीक है। तो ये रहा BA 5th Semester Hindi का सेकेंड पेपर का पूरा का पूरा model paper, question paper. जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे तो कुछ इसी प्रकार का model paper, question paper आप लोगों के समझ आएगा और कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे। मैं आपको बता दे रहा हूँ, इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ वो मैंने क्वेश्चन आपको बताए हैं जो पिछले वर्षों में लगातार पूछे गए हैं, इस बार आने की संभावना है, प्लस महत्वपूर्ण है, बस और कुछ नहीं बताया है। और आप लोगों को मैंने दिखाया है कि model paper किस प्रकार का आएगा। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस model paper question paper में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं आप इन सभी का उत्तर ज़रूर से ज़रूर तैयार करें। अगर ये पचहत्तर नंबर का पूर्णांक पूरा का पूरा है, पचहत्तर नंबर का, ठीक है, और जितने भी क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं इन सभी का उत्तर अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो आपके कम से कम की बात कर रहा हूँ कि पच्चीस से तीस नंबर पक्के हो जाएंगे, कम से कम की बात कर रहा हूँ। लेकिन इन सभी प्रश्नों का उत्तर अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। और इन सभी प्रश्नों का जो उत्तर है आपको बुक है, सीरीज है, क्वेश्चन बैंक है, तो उसमें मिल जाएगा। अगर कुछ भी नहीं है तो गूगल बाबा यानी कि इंटरनेट तो फ्री उपलब्ध है ही आप सभी के पास। जैसे कि इनके बारे में तैयार करना उत्तर तो आपको टाइप कर देना गूगल पे कि जयशंकर प्रसाद जी के व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर प्रकाश डालिए या फिर जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय लिखिए। जैसे आप इतना टाइप करेंगे आपके समस्त उत्तर आ जाएगा। जो आपको परिभाषा अच्छी लगे, जो आपको सिंपल लगे, उसको पढ़ लीजिएगा, फिर उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि वो गैलरी में सेव हो जाए, ताकि आप बाद में भी उसका उत्तर पढ़ते रहें। तो इस प्रकार आप अपनी धीरे धीरे तैयारी करिए और हमारी जल्द ही आप लोगों के समस्त क्वेश्चन आंसर वाली फीड मतलब कि वीडियो आएंगी, उसका नोट्स भी मिलेगा, महासंग्राम वीडियो आएंगी, महासंग्राम रिवीजन वीडियो आएंगे। इसी तरह पूरी एग्जाम की तैयारी आपको इसी चैनल के माध्यम से success2u से कराई जाएगी, ठीक है। और आप चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछें। मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।